गुड इवनिंग गाइस, आप सभी का स्वागत है। और रिकॉर्ड टूट चुका है में पूरे इंडिया में। आज 2024 5 अगस्त 2024 को रेलवे ने यहाँ पर फॉर्म शुरू कर दिए हैं आपकी नर्सिंग स्टाफ और पैरामेडिकल की वैकेंसियों को लेकर। जी हाँ दोस्तों, शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, वो भी ऑफिशियल, जिसका आपको इंतज़ार था काफ़ी सालों से। आपको पता हुआ 2019 के बाद में आज ये वैकेंसी आई है 2024 में, और इसके फॉर्म भी दोस्तों शुरू होने की जो है ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया है, घोषणा कर दी है रेलवे ने। और अब आप रेलवे के अंदर नर्सिंग स्टाफ, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की पोस्ट पर लग सकते हो। 17 अगस्त से यहाँ पे फॉर्म शुरू है, 16 सितंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, इसमें सभी कुछ चीज़ें बता दी गई है, कितनी सैलरी रहने वाली है और इसमें फॉर्म फीस कितनी लगेगी, कौन कौन से जोन इसमें भाग ले रहे हैं। इसके अलावा आपके जाति के बारे में बता दिया है, पोस्टों के बारे में बता दिया है, इसमें आपकी आयु और टोटल वैकेंसी। एंड साथ में बात करेंगे दोस्तों 2019 के बाद अब आई है वैकेंसी के बारे में। हमने एक महीने पहले ही वीडियो बना दी थी। आपको बता दूं मैं जानकारी के लिए, आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं, रेलवे स्टाफ नर्स भर्ती के नाम से ये वीडियो हमने बनाई थी एक महीने पहले, देख सकते हो ये टॉपिक है यहाँ पे। एक महीने पहले ये वैकेंसी की वीडियो हमने बनाई थी और इस वीडियो में हमने ए टू जेड सभी कुछ चीज़ें समझा दी थी। काफ़ी लंबी वीडियो थी और लगभग इकतालीस हज़ार व्यूज़ इस पर गए थे। आप बड़े बड़े चैनलों की वीडियो देखते होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आज ऑफिशियल जो नोटिस आया उसके बारे में। लेकिन मैं बता दूं ये वीडियो को भी एक बार आप दोबारा से रिवाज देख लेना। इसमें मैंने 2019 की जो आपकी वैकेंसी आई थी रेलवे की, उसके बारे में भी संपूर्ण चीज़ें बता रखी है। और आपके एक महीने पहले जब ये वैकेंसी का असेसमेंट आया था उसके बारे में भी पूरी चीज़ बताई थी। आपको पता होगा एक महीने पहले छः सौ अठहत्तर पोस्टों का जो है यहाँ पर आने का था स्टाफ नर्स का, लेकिन छः सौ अठहत्तर से अब अभी जो पोस्टें आई है वो सात सौ तेरह पोस्टें आई है, यानी आपकी इसमें पोस्ट बढ़ा दी गई है थर्टी फाइव। ठीक है, अब रेलवे के अंदर ये जो पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर की, हालांकि और भी है वैकेंसियाँ तो दूसरे पदों पर, लेकिन नर्सिंग ऑफिसर की है, इसका नाम है नर्सिंग सुपरिटेंडेंट। तो एक क्वेश्चन में आपका जो है यहाँ पे एक आपका डाउट क्लियर कर दूँ, ये नर्सिंग सुपरिटेंडेंट फ्रेशर GNM और बीएससी नर्सिंग अभ्यर्थियों के लिए होने वाली है। रेलवे के अंदर नर्सिंग स्टाफ की पोस्ट को नर्सिंग सुपरिटेंडेंट कहा जाता है। ठीक है, इसके अंदर दोस्तों आप GNM, BSc nursing और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले अभ्यर्थी अप्लाई कर सकते हो। आप कौन फ्रेशर है, किससे कितना अनुभव मांगा है, उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों कि जो दूसरे वीडियो देते हैं यूट्यूबर्स उससे अधिक जानकारी आपको हम इस वीडियो में दे देंगे। संपूर्ण चीज़ें बता देंगे आपको, इसमें क्या कुछ रहने वाला है, कितने डिवीज़न से आपकी रहेगी, इसमें आपका मेडिकल जो रहने वाला है। हालांकि मैंने सब कुछ पहले ही बता दिया है इस वीडियो के अंदर। तो एक आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप रियली में नर्सिंग रेलवे डिपार्टमेंट में नर्सिंग स्टाफ की पोस्ट पर काम करना चाहते हो तो ये वीडियो भी देख लेना, और जो ये वीडियो देख रहे हो इसको भी आप वॉच करना, शेयर करना। ठीक है, चलिए बात करते हैं।
अब यहाँ पर दोस्तों आपके 16 अगस्त से 17 सितंबर तक फॉर्म शुरू हुए हैं और ये देखिए यहाँ पर शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा जो आपके एक महीने पहले पूरा नोटिफिकेशन जारी हुआ था और इसमें आपके जोन भी बताए गए थे कितने जोन है उसके बारे में। ये कभी तक आपको कोई भी यूट्यूबर नहीं बताएगा, ये हम बता रहे हैं आपको भाई कौन कौन से जोन में आपकी ये वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। सभी कुछ चीज़ें इसमें समझा दूंगा मैं। हालांकि इसका डिटेल नोटिफिकेशन भी अभी एक या दो दिन में आ जाएगा। शॉर्ट नोटिफिकेशन भी ऑफिशियली है, है ना। ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया है किसने, सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिस। हम यहाँ पे नोटिस नंबर याद रखना, पहली बात तो चार दो हज़ार चौबीस, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको याद रखनी है, इस वैकेंसी की पहचान के लिए सात सौ तेरह post nursing staff, nursing officer या फिर नर्सिंग सुपरिंटेंडेंट, ठीक है, सात सौ तेरह पोस्ट। और इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन नंबर है चार दो हज़ार चौबीस। सत्रह अगस्त से फॉर्म शुरू हो जाएंगे, आज पाँच अगस्त है, मात्र बारह दिन रह गए, ठीक है। और मैंने इस वीडियो के थंबनेल में भी यहाँ पर लिख दिया है नोटिफिकेशन नंबर चार दो हज़ार चौबीस। तो देखिए इसमें बात करेंगे, वीडियो को शेयर कर देना यार, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर करना, वीडियो को पूरी देख लेना ताकि आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा इस रेलवे की वैकेंसी पर वीडियो लेके आऊँ, है ना। ये चैनल भी आपको जो है यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना है, काले कलर का या लाल कलर का जो भी आपको बटन दिखाई दे इसको वाइट कर देना, सब्सक्राइब कर लेना यार, ऑल के आइकन पर प्रेस कर लेना। अब यहाँ पे बात करेंगे अपन वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पर देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है और इस नोटिफिकेशन में देखिए लिखा है recruitment of the various post of paramedical category, यानी इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। पहली बात तो ये सबमिटेड ओनली ऑनलाइन, ओके। अब पहले जो 2019 में वैकेंसी आई थी उसमें आपके यहाँ पर ऑप्शन दिया था कि आप इसमें ऑफलाइन भी जो है अप्लाई कर सकते थे। चलिए कोई बात नहीं, ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे। इसमें लिखा है इनवाइट किए गए हैं फॉर्म पैरामेडिकल कैटेगरी जो आपकी पोस्ट रहने वाली है उसके लिए, और 16 सितंबर यहाँ पे आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। क्या 16 सितंबर, 16 सितंबर ध्यान रख लो, 16 सितंबर। लेकिन फॉर्म कब शुरू होंगे? 17 अगस्त से, 12 दिन बाद फॉर्म शुरू होने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने बताया है ऑनलाइन आपको इसमें अप्लाई करना है। और ये देखिए नोटिफिकेशन नंबर, शांति रखिए, सभी कुछ चीज़ आपको इसमें बताऊंगा। यहाँ पे देखिए आगे देखते हैं इसमें आप पोस्टर के बारे में और उसकी क्वालिफिकेशन के बारे में सभी कुछ चीज़ें। आपके मन में काफ़ी सारे सवाल चल रहे होंगे, सर मैंने GNM कर रखी है, सर मैंने बीएससी नर्सिंग कर रखी है, सर मेरे पास एक्सपीरियंस है, सर मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है, सर एग्जाम कैसे होगा, सर हमें क्या करना है, सिलेबस क्या रहेगा, सर कितने क्वेश्चन आएंगे, भाई सब बताऊँगा। देखिए इसमें नर्सिंग सुपरिनटेंडेंट पे लेवल सात लेवल इसमें रहने वाला है। मैंने आपको बताई थी पिछली वीडियो में भी, चौवालीस हज़ार नौ सौ से भी आपकी पोस्ट की जो सैलरी है वो शुरू होगी। इसके अलावा प्लस आपको काफ़ी सारे अलाउंसेंस मिलने वाले हैं इसमें, ठीक है, अलाउंसेंस मिलने वाले हैं। मैंने पहले वीडियो में बता दिया था, इसलिए मैं अभी शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि एक और वीडियो मुझे डिटेल में लाने है लानी है अभी RRB के ऊपर। जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आएगा मैं एक और वीडियो लाऊंगा। मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे आपका रहने वाला सी वन और आपकी एज बीस से तियालीस साल। भैया सबसे अच्छी वैकेंसी मानी जाती है RRB रेलवे की। देखिए बीस से तियालीस साल की एज लिमिट वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। क्या लोगे यार, जान लोगे क्या? बीस से तियालीस साल की एज लिमिट वाले, अभी तो छूट मिलेगी वो अलग है आपको जाति के अनुसार।
तो 20 से 43 साल जिसकी उम्र है वो इसमें अप्लाई कर सकता है, बहुत ही अच्छी बात है। और फीस भैया, फ़ीस आपकी रिफंडेबल है, मतलब एम्स जहाँ नॉर्सेट आपकी फ़ीस लेता है तीन तीन हज़ार, ये भैया सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये आपकी फ़ीस लेने ले, ले रहा है RRB. सबसे बड़ी बात तो ये है। सात सौ तेरह आपकी पोस्ट है, बाकी की पोस्ट आप देख लेना, मैं नाम पढ़ के सुना देता हूँ, है ना, वीडियो लंबी हो जाएगी, हालांकि आपको देखना ज़रूरी है। जिसने वीडियो पूरी देख ली आज ये न्यू मानिए, उसको काफ़ी चीज़ें जानकारी पता चल जाएगी RRB के बारे में, क्योंकि RRB की वैकेंसी 2019 के बाद आई नहीं तो वीडियो आप कहाँ से देखोगे, कौन से यूट्यूब पे देखोगे। डाइटिशियन की भी पोस्ट है इसके अंदर, ऑडियोलॉजी स्पीच थेरेपिस्ट की भी है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की है, डेंटल हाइजीनिस्ट की है, ओके, डायलिसिस टेक्नीशियन की है, हेल्थ और मलेरिया इंस्पेक्टर की है, लेबोरेटरी सुपरिंटेंडेंट की है। अभी क्वालिफिकेशन आप मुझे पता है पूछ रहे होंगे सर योग्यता तो बताओ, बताऊंगा भैया रुकिए। परफ्यूजनिस्ट है, फिजियोथेरेपिस्ट है, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट है, कैथ लेबोरेटरी टेक्नीशियन है, फार्मासिस्ट की है। देखिए फार्मासिस्ट की पोस्ट दो सौ छियालीस पोस्ट रहने वाली है भैया। एंट्री ग्रेड पाँच लेवल सीपीसी इसके अकॉर्डिंग इसकी सैलरी मिलेगी उनतीस हज़ार दो सौ प्लस इसमें आपको अलाउंसेस मिलेंगे। देखिए नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की चौवालीस हज़ार नौ सौ सैलरी थी, लेकिन ये आपकी सैलरी शुरू में पहुंच जाएगी सत्तर हज़ार। इसमें आपके रेंटल अलाउंसेस, आपकी मेडिकल अलाउंसेस, काफ़ी सारे इसमें आपको पैसे जुड़ने वाले हैं। फार्मासिस्ट में देखिए पाँच लेवल के अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगी उनतीस हज़ार दो सौ प्लस अलाउंसेस और सी टू मेडिकल स्टैंडर्ड इसका रहने वाला है। बीस से अड़तीस साल की एज लिमिट वाले अप्लाई कर सकते हैं। दो सौ छियालीस पोस्टें हैं, काफ़ी अच्छी पोस्टें आ गई है ना। इस वैकेंसी के अंदर दोस्तों पूरे इंडिया से, चाहे आप कोई से भी राज्य से हो, अब एक सवाल आपका मन में मैं क्लियर कर दूं, सर मैं तो राजस्थान से हूँ, सर मैं तो एमपी से हूँ, सर मैं तो गुजरात से हूँ, सर मैं तो अरुणाचल प्रदेश से हूँ, सर मैं तो असम से हूँ। भैया पूरे ऑल इंडिया में जितने भी स्टेट है सभी स्टेट के यहाँ पर अभ्यर्थी अप्लाई कर सकते हैं, पैरामेडिकल के और नर्सिंग के, फिजियोथेरेपिस्ट के, फार्मासिस्ट के, जो भी पोस्ट है उससे संबंधित। आपके पास सिर्फ आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपके राज्य से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, सिंपल सी बात है। तो देखिए इसमें आपकी रेडियोग्राफर और एक्सरे टेक्नीशियन की पोस्ट है, चौंसठ पोस्ट रहने वाली है। उन्नीस से छत्तीस साल की एज लिमिट है, उनतीस हज़ार दो सौ प्लस सैलरी इसमें मिलने वाली है। स्पीच थेरेपिस्ट की है, कार्डियक टेक्नीशियन की है, ऑप्टोमेट्रिस्ट की है, ईसीजी टेक्नीशियन की है, लेबोरेटरी असिस्टेंट की है और फील्ड वर्कर की है, यानी टोटल ग्रैंड टोटल आपकी तेरह सौ छिहत्तर पोस्टें रहने वाली है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि नर्सिंग स्टाफ की वैकेंसी जो है इसमें आपकी पोस्टें बढ़ेगी, तो इसमें पोस्टें बढ़ी लेकिन कम बढ़ी। मेरा अनुमान था कि एक हज़ार के ऊपर जाएगी यहाँ पर नर्सिंग स्टाफ की पोस्ट, लेकिन इन्होंने थर्टी फाइव पोस्ट बढ़ाई है, है ना। पहले कितनी पोस्ट आई थी, मैंने पहले वीडियो बनाई थी ना, ये देखिए मैं बता भी देता हूँ आपको सबूत के तौर पे। ये जो मैंने वीडियो बनाई थी इसमें मैंने बताया था आपको और पूरा नोटिफिकेशन के सहित बताया था कि पहले इन्होंने असेसमेंट कर रहे थे ये छः सौ अठहत्तर पोस्ट का, छः सौ अठहत्तर पोस्ट स्टाफ नर्स, देख लो आपके सामने है। और ये नोटिस भी जो है रियल है, दो हज़ार चौबीस का है, देखो ये जून दो हज़ार चौबीस का है, दस जून दो हज़ार चौबीस का, भारत सरकार रेल मंत्रालय असेसमेंट किया था इन्होंने। मैंने एक महीने पहले आपको बता दिया था कि ये चीज़ें आपके आने वाली है। तो ये देखिए अपन आगे चलते हैं, वीडियो लंबी नहीं करते नहीं तो।
चलिए भैया यहाँ पे बात कर लेते हैं आयु की, उम्र की। उम्र में बता दिया आपको, उम्र में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। 20 से आपकी 43 साल, कितनी बताई थी ऊपर, 20 से हाँ 43 साल की एज लिमिट वाले हैं। अब इसमें आपको देखिए कोरोना जो आया था उसकी वजह से यहाँ पे वन टाइम आपको इसमें छूट दी गई है कोरोना पेंडेमिक की वजह से। अब आयु देख लीजिए, 1 जनवरी 2025 के अकॉर्डिंग आपकी इसमें आयु रहनी चाहिए। नोटिफिकेशन नंबर आपको बताया गया है चार दो हज़ार चौबीस सी ई एन नंबर। इसका डिटेल नोटिफिकेशन नंबर मैंने अभी नहीं निकाला रेलवे की बोर्ड वेबसाइट से, जैसे ही निकाल लूँगा सबसे पहले मैं कहाँ डालूँगा, ये देखिए यहाँ डालूँगा मेरे टेलीग्राम अकाउंट पर, SALISH NURSING ACADEMY, और मेरे व्हाट्सएप अकाउंट पर। तो ये आपको ज्वाइन करना है, लिंक हमारे वीडियो के नीचे मिल जाएगा, इसी वीडियो के नीचे ज्वाइन कर लेना। <clears throat> RRB की वेबसाइट से मैं निकाल लूँगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, जैसे अखबार में निकालते हैं ना शॉर्ट नोटिफिकेशन, वो है ये। इसमें डिटेल में आपको सभी कुछ चीज़ें मिल जाएगी। डिटेल नोटिफिकेशन में आपको इसकी योग्यता बता देंगे, सभी कुछ चीज़ें बता देंगे वो। हालांकि मैं बता दूँ, ये जो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट है, इसमें आप कौन कौन अप्लाई कर सकते हो, GNM नर्सिंग अभ्यर्थी, बीएससी नर्सिंग अभ्यर्थी, 100% लिख को ले लो, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग अभ्यर्थी। लेकिन GNM के साथ कुछ शर्तें हो सकती है, जैसे कि 2019 में इनसे एक्सपीरियंस मांगा था, कितना मांगा था अब ये आपको देखना है, मैंने डिटेल से बता रखा है इस वीडियो के अंदर, तो ये वीडियो देख लेना। इस वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूंगा ऊपर, यहाँ बेल आइकन में अभी आपको लिंक मिल जाएगा, यहाँ ऊपर इसको, इसको हटाओ यार, ऊपर यहाँ पे आपको बेल आइकन में भी लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा मैं, ताकि आप वहाँ से आप एक बार ये वीडियो देख लोगे तो आपको सभी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। ठीक है, अब ये देखिए आगे देखते हैं इसके अंदर अपन यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड मेडिकल फिटनेस यहाँ पे आपसे मांगी जाएगी, यानी विजुअल इम्पेयरमेंट, हेयरिंग इम्पेयरमेंट, सुनने की क्षमता, आपकी देखने की क्षमता, ये सब कुछ मैंने पहले समझा चुका हूँ। अभी डिटेल नोटिफिकेशन आएगा ना तो उसमें मैं एक बार और समझा दूंगा, लंबी वीडियो लाऊंगा मैं कम से कम चालीस पचास मिनट की, है ना, क्योंकि हमारा काम ही यही है ना, आपको बिल्कुल अच्छे से समझाना। जितनी अच्छी जानकारी आपको देंगे हम उतना आप हमें सपोर्ट करोगे, हमारा चैनल सब्सक्राइब करोगे और वीडियो को भी आप दिल से उतना ही शेयर करोगे। तो भैया आप पूरे इंडिया से कहीं से भी वैकेंसी की वीडियो देख रहे हो मेरी ये वाली, तो इसको शेयर कर देना सभी आपके जितने भी WhatsApp ग्रुप्स है, जितने भी आपके सब जगह है ना, सब जगह शेयर कर देना इस वीडियो को, ताकि सभी चीज़ें आपको मिले। अब देखिए विजुअल स्टैंडर्ड मैंने बताया था आपको, इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड आपका इसमें परखा जाएगा, जनरल फिटनेस आपकी इसमें देखी जाएगी। ओके, और ये जो मापदंड है इसको आपको यहाँ पर समझने की ज़रूरत है, तो देख लेना इसमें अपने अपने हिसाब से कि कितना आपको देखने की क्षमता होनी चाहिए, भागने की क्षमता होनी चाहिए, मेडिकल स्टैंडर्ड, सॉरी भागने की नहीं, मेडिकल स्टैंडर्ड है ना, विजुअल और सुनने की क्षमता, क्योंकि रेलवे में यही चीज़ें मायने रखती है। अब रेलवे में आप काम करोगे तो यही चीज़ें देखेंगे ना वो। आपका इसमें एग्ज़ाम कैसा होगा भैया, कंप्यूटर पर बैठ के आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, सी बी टी एग्ज़ाम। ठीक है, रेलवे में मैं बताऊँ आपको, आपके सौ क्वेश्चन पहले आए थे, 2019 की बात कर रहा हूँ, इसमें से 60 क्वेश्चंस आपके जो है नर्सिंग के और 40 नॉन नर्सिंग के आएगी, जिसमें मैथ्स, जीके, रीजनिंग आएगी, साइंस आएगी, मैंने बताया है पिछली वीडियो में।
इसमें आपको रिजर्वेशन मिलेगा <clears throat> एस सी एस टी वालों को, ओ बी सी वालों को, N C L, O B C, N C L है ना, ई डब्ल्यू एस वालों को, एक्स सर्विसमैन वालों को, P W D, P W B D वालों को। और फॉर डिटेल के लिए आपको जो है नोटिफिकेशन पे जाना है। अब नोटिफिकेशन जैसे ही हमारा हाथ लगेगा हम एक और वीडियो ले आएंगे इसके ऊपर। भैया फ़ीस देख लो, फॉर्म फीस। अब आप गाली बकोगे मेरे को, सर आप तो पाँच सौ ढाई सौ रुपये फ़ीस है, आप बोल रहे थे सौ सौ रुपये फ़ीस है। भैया सुनिए ध्यान से देखिए, फॉर ऑल कैंडिडेट है ना, सभी candidate except mention below S serial number two out of this fees पाँच सौ रुपये, यानी इसमें आपकी पाँच सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है, जो कि आपकी रिफंडेबल भी है, यानी आपकी जो है इसमें रिफंड कर दी जाएगी फ़ीस, कुछ फीस। और इसमें देखिए फॉर कैंडिडेट वो बिलोंग एस सी एस टी, यानी S C S T ex serviceman P W B D female transgender minority और economical backward class E B C वाले, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास ई बी सी वाले, इनकी फ़ीस ढाई सौ रुपये है, जो कि नॉन रिफंड, जो कि रिफंडेबल है। <clears throat> तो ये जो है फ़ीस है आपकी रिफ़ंड कर दी जाएगी, आपसे ली, ली जा रही है लेकिन वो भी रिफ़ंड कर दी जाएगी। कुछ फ़ीस रखी जाएगी पचास सौ रुपये जो भी है, है ना। लेकिन रिफ़ंड भी कब करी जाएगी, एक शर्त पर, जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे। आपने फॉर्म तो भर दिया और अब आप तो एग्ज़ाम देने ही नहीं गए भैया, तो आपको यहाँ पे पैसे नहीं मिलेंगे। और यदि आपने फॉर्म भरा, फ़ीस चुकाई और एग्ज़ाम देने गए तो आपको यहाँ पे पैसे वापस लौटा दिए जाएंगे, एग्ज़ाम देने जाओगे तभी। ये देखिए नोट लगा के लिखा गया है, only candidate who attend C B T will get refund examination fees. ये देखिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में पूरा डिटेल जो नोटिफिकेशन है सी ई एन नंबर चार दो हज़ार चौबीस, उसके अंदर आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा, उसके अंदर सभी चीज़ें देखनी है। हाउ टू अप्लाई, किस तरह से आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, आपको वेबसाइट पर जाना है RRB की वेबसाइट पर, ओके। और वहाँ पे आपको जाके ये जो नोटिफिकेशन नंबर है, ये जो आपको लिंक दिखाई देगा सी ई एन चार दो हज़ार चौबीस, इस पर क्लिक करके फॉर्म भरना है। कौन कौन सी वेबसाइट और कौन कौन से जोन इसमें भाग ले रहे हैं तो आपके सामने है। ये देखिए अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, श्रीनगर, कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, प्रयागराज, रांची, सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी और तिरुवनंतपुरम। ठीक है, अब इसमें देखिए general guide guideline for submission of online application and notification of application, यानी कुछ जनरल गाइडेंस है उसको आपको फॉर्म भरते वक्त यहाँ पे ध्यान रखनी पड़ेगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपको डिटेल नोटिफिकेशन में पता चल जाएगा और नोट लगा के लिखा गया है, एक candidate can apply only one RRB and only one one only application has to submitted, यानी आप इस वैकेंसी के अंदर फॉर्म भरोगे तो सिर्फ एक पोस्ट पर ही भर सकते हो, कोई सी भी पोस्ट हो चाहे वो। अब उसके बाद यदि आप चाहते हो कि आपने नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट पर फॉर्म भर दिया लेकिन आप डाइटिशियन या फिर टेंथ पास वाली एक कोई कोई भी पोस्ट हो उसमें भी फॉर्म भर रहा हो तो नहीं भर सकते, सिर्फ एक पोस्ट में आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। इसमें आपको अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी बिल्कुल सही डालनी है, जो एक्टिव हो, चालू हो, उस पर आपके मैसेज आएंगे, उस पर आपके एडमिट कार्ड के बारे में चीज़ें आएगी। ठीक है, तो ये आपका हो गया पूरा जानकारी इस नोटिफिकेशन के बारे में। तो आपका अब अपन बढ़ेंगे मेरी जानकारी की तरफ, chairperson railway recruitment of board. इस तरह की देखिए जानकारी जो है ये हम छोटे मोटे जो यूट्यूबर्स हैं, मैं छोटा ही बोलूँगा खुद को, हालांकि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि SALISH NURSING ACADEMY काफ़ी बड़ा चैनल हो गया, लेकिन मैं खुद को छोटा ही बोलूँगा। और हम जैसे यूट्यूबर से जो है यहाँ पे डिटेल से जानकारी देते हैं, क्योंकि हम सभी चीज़ें यहाँ पे निकाल निकाल के लाते हैं, खोद खोद कर, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो पुराना नोटिफिकेशन है, एक महीने पहले असेसमेंट हो रहा था इन सभी वैकेंसी के ऊपर। ये देखिए सारी पोस्ट है, डाइटिशियन की, स्टाफ नर्स की, डेंटल हाइजीन, हाँ हाइजीन डायलिसिस, ये देखिए फार्मासिस्ट की, ये फिजियोथेरेपिस्ट की है, सभी चीज़ों के ऊपर असेसमेंट हुआ था एक महीने दो महीने पहले। और यहाँ पर आपके जोन भी बताए गए थे भाई कौन कौन से जोन से कितनी पोस्ट आपकी रहने वाली है स्टाफ नर्स की। देखिए ये staff nurse paramedical category non safety, और ये जोन यहाँ पे central east coast east central में इसमें इसमें कितनी कितनी पोस्ट रहने वाली है नर्सिंग स्टाफ की, चौरासी तेरह संतानवे। तो ये सब मैं आपको पहले समझा चुका हूँ, इसलिए मैं ये नहीं समझाऊँगा इस वीडियो में। इस वीडियो में मेरा काम था कि आपको मैं जानकारी दे दूँ या जो आज शॉर्ट नोटिफिकेशन आया उसके बारे में। अभी मेरे हिसाब से शायद शाम तक डिटेल में नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो वो डिटेल नोटिफिकेशन को भी मैं अच्छे से समझाऊंगा लगभग लंबी वीडियो में। कुछ और चीज़ें देख लीजिए, इस वैकेंसी के अंदर ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, fresher GNM BSc nursing और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल है। पूरे ऑल इंडिया से, ऑल डिवीजन से ये वैकेंसी आई है, यानी कोई से भी स्टेट से हो आप, कोई से भी राज्य से हो आप फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा 2019 के बाद अब ये वैकेंसी आई है दोस्तों, और आपको ऑनलाइन इसमें फॉर्म भरना पड़ेगा। सीबीटी इसमें आप, आपका एग्जाम होगा, आपके इसमें नॉन नर्सिंग के क्वेश्चंस भी आने वाले हैं। नॉन नर्सिंग मैथ्स जीके रीजनिंग आएगी इसके अंदर, एंड इसके अंदर और चीज़ों के बारे में बात करेंगे अपन। तो इसमें आप जो है फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हो। सत्रह अगस्त से यहाँ पर आपके फॉर्म शुरू होंगे और सोलह सितंबर तक आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड आपका रहने वाला है और इसमें आपका क्या सिलेबस रहेगा उसके बारे में मैं पर्टिकुलर डिटेल से एक पर्टिकुलर एक्स्ट्रा वीडियो ले आऊँगा। क्वालिफाई मार्क्स क्या रहने वाला है वो मैं आपको पहले समझा चुका हूँ दो हज़ार उन्नीस की वैकेंसी के अकॉर्डिंग। अब ये जो वीडियो लाया था इस वीडियो के बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये जो वीडियो थी ये असेसमेंट वीडियो थी, यानी जो रेलवे ने असेसमेंट किया था वैकेंसी के लिए उसके ऊपर ये वीडियो लाया था। तो इसके अंदर मैं इस साल की जो वैकेंसी आई है अपनी उसके असेसमेंट किया था और 2019 वाली वैकेंसी के ऊपर भी की भी मैंने जानकारी दी थी, ठीक है। तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं अभी की आज की ताज़ा जो लेटेस्ट आई है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है इसके अंदर। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आपके कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करना ताकि हर कमेंट का आपको रिप्लाई दूंगा, ठीक है। आप योग्यता पूछ रहे होंगे, एक्सपीरियंस पूछ रहे होंगे, लेकिन वो शॉर्ट नोटिफिकेशन में नहीं बताया गया। जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आएगा मैं उसके ऊपर डिटेल से एक वीडियो बना दूंगा। धन्यवाद, अभी के लिए इतना ही। टेक केयर दोस्तों।